नमस्ते, ये मेरा साइन नेम है अकील शिनोय, मैं आईएसेच में काम करता हूँ, आज मैं एक बहुती प्रसित्र विक्ति का इंटर्व्यू कर रहा हूँ, जो गैलेटेट विश्वविद्याले में काम करती है, गैलेटेट विश्वविद्याले क्या है? खेर देख लीजिए मैं एक बहुती झालेटें जि funded घएसेच झालेटें सेटी मैं एक तो मैं एक बहुतीं प्रसित्थीजिद्यर विक्ति स्विवच्पले जायन कैंट्मझ छ एक बचील यद्मनास के छीसेच कहते हैं, जो lightsें हैं... बहुत सुन्दर है ये इस इंटर्व्यू में मेरे तीन उतेश्य है एक डेफ व्यक्तियों को आत्मने लिक्षन करना और उनका आत्म विश्वास बढ़ाना दूसरा सुनने वाले माता पिता को अपने डेफ बच्चों को प्रोच्वाइद करने के तरीके दिखाना और तीसरा पारत सरकार को डेफ के लिए व्यवस्था में सुधार करने के लिए अवगत कराना आज की इंटर्व्यू का यही लक्ष है अब मैं जिस व्यक्ति का इंटर्वि लेने जा रहा हूँ वह बहुत मार्ट्व पुर्ण व्यक्ति है। ये उनका साइन नेम है। वह ग्यालडेट विश्व विद्यालई में दीन के रूप में काम करती है। दीन से आप क्या समझते है। सबसे उपर का पद अत्यक्षका होता है, जिसके नीचे प्रोवोस्ट होता है और उसके बाद दीन होता है। दीन ग्यालडेट मेंट टीचर्ज और स्टाफ के प्रबंधन के लिए जिम्मेदार होता है। अब मैं आपको कूबी से मिलवाता हूँ। हलो इंडिया। सबसे पहले मुझे खेद है कि मैं ISL में साइन नहीं कर सकती। अगली बार जब मैं यहां आउंगी तो ISL सीखूंगी। मैं अभी के लिए ASL में साइन करूंगी। अब प्लीज अपना परिचय दे और संचित में अपना बैग्राउंड बताए। यह मेरा साइन नेम है। मेरा असली नाम खदीजत है। हर कोई मुझे कूभी कहके बुलाता है और मेरा सर नेम राशित है। मैं गैलिडेट विश्वरद्यालाई में डीन हूँ। इसका क्या मतलब है। गैलिडेट की सभी फैकल्टी मुझे रिपोर्ट करती है। और मैं स्टूडेंस के साथ काम करती हूँ। वे अपनी समस्या लेकर मेरे पास आते है। स्टाफ मैं उनके मुद्दो को संभालती हूँ। मदद करती हूँ। उनके शेड्यूल, जॉब पर लेना, उनके इस्तिफे। और विबिन अन्य कार्य करती हूँ। मेरे पास लगबग 500-600 लोग है। सच में मैं बहुत समानत महसूस कर रहा हूँ। कि आप यहाँ आए और अपने बारे में विडियो प्रसारत करने के लिए ISH न्यूस को अपना समय दिया। इसका उद्देश्य भारत के डेफ लोगों को प्रोचसाहित करना है। हमें अपना समय देने के लिए सरहाना और धन्यवाद। मुझे याद है कि यहाँ आपकी भारत की दूसरी यात्रा है। क्या आप अपनी यात्रा के दौरान का अपना अनुबव साजा कर सकती है। मैं वास्तव में भारत का आनन्द ले रही हूँ और प्यार करती हूँ। जी हाँ, यह मेरी दूसरी यात्रा है। मैं पहले ही बार यहां डॉक्टर मदन वशिष के साथ आई थी जो एक शिक्षक है। मैं यहां उनके साथ थी और हमने पूरे भारत की आत्रा की। हम दिल्ली, बैंगलोरु जैसे भारतिय स्थानों और यहां मुंबई आए और जैपूर आदी गए थे। इस बार मैं केरल की तरह दक्षिन भारत गई। मैंने वास्तों में आनन लिया और बहुत आराम किया। जब मैं वहां थी तो मैंने स्वादेश भारतिया खाना खाया जब तक की मेरा पेट ना भर जाए। अब मैं थोड़ा वजन बढ़ा के वापस USA जा रही हूँ। मैं भारतियों लोगों से प्यार करती हूँ। वे सभी अद्पुत हैं, सबका स्वागत करते हैं, गर्म जोशी से भरे हुए हैं, महित्री पूर्ण है। हो, मैंने वास्तों में बहुत आनन लिया, मैंने यहाँ शांदार समय बिताया, मैं यहाँ अपने बेटे के साथ आई हूँ। उसने वास्तों में इस जगा का आनन लिया और प्यार किया, वह फिर आएगा, जरूर आएगा। मैं आपसे फिर से मिलने की और आप भविश्य में हमसे मिलती रहे उसकी उमीद करता हूँ, हाँ हाँ जरूर आउंगी। क्या आप भारत में किसी डेफ व्यक्ति से मिले हैं। हाँ, मैं कुछ डेफ व्यक्तियों से मिली हूँ। जी हाँ, हमने यह जानते हुए एक दूसरे से संभाद किया कि हमारी सांकेतिक भाशाएं अलग हैं। लेकिन हम संभाद कर सकते हैं। डेफ व्यक्ति हमेशा संभाद कर सकते हैं। चाहे वह एसल हो या आएसल। मेरे दोस्त अलोग केच्रिवाल है। हम डाड़ेट में एक दूसरे से मिले और तप्ट से दोस्त है। मैं कुछ अन्या लोगों से मिली हूँ और उनसे मिलना, उनके बारे में जानना, उनके अनुभव, शिक्षा, उनका बैगराउंड, काम, आधी अद्बुत्था या अद्बुत्था हां। कि आप जानते हैं कि कई डैफ बच्चों के माता-पिता और एलिजम को प्रोटसाहित करते हैं। वे सांकेतिक भाषा को हतोत सहित करते हैं इस पर आपकी क्या राए है क्या ओरलिजम अच्छा है क्या सांकेतिक भाषा महत्वपूर्ण है आप इस अवधारना को बदलने में कैसे मदद कर सकते हैं ओरलिजम मेरे विचार से मैं समझती हूँ कि जब डेफ बच्चे पैदा होते है तो माता पिता बहुत चिंतित हो जाते है कि बच्चा सुन नहीं सकता उसके भविश्य की चिंता करते है माता पिता तनावग्रस्त होते है वे रोते है चिंता करते है और बच्चों को बोलने के लिए कहते है मैं समझती हूँ, लेकिन इससे डेफ का कोई फाइदा नहीं हो रहा है क्यों? क्योंकि मैं सुन नहीं सकते, मैं कैसे बोलेंगे? स्टूडेंट्स अकसर गलत उचारन करते हैं और उन्हें प्रैक्टिस करते रहने के लिए मजबूर किया जाता है या समय की बरबादी है इसके बजाए स्कूल में सांकितिक भाषा के माध्यम से गनित, हिंदी, अंग्रेजी, विज्यान जैसे विश्यों को सिखाना बहतर है सारी सिक्षा सांकितिक भाषा में होनी चाहिए यदि डेफ बच्चों को हर समय औरलिजम से सिखाया जाए तो वे कुछ नहीं सीखेंगे वे भविश्यों में कैसे सफल होंगे वे बोलना तो सीख लेंगे लेकिन उनके गान का क्या इसे कुछ नहीं होगा वे भिन वेश्यों को सांके दिकभाषा में पढ़ाया जाना चाहिए बच्चों को एक दूसरे को उस पर स्ट्रूप से समझेंगे अगर वे बोलना जारी रखते हैं तो सुनने वाले लोग उनकी आवाज के लिए उनको जज़ करेंगे क्यों? क्योंकि वे डेफ होने के कारण अच्छा नहीं बोलते हैं उनका दूसरा मुद्दा यह है कि डेफ के साथ सांके दिकभाषा में संबाद करने में असमर्थ है वे सुनने वाले के साथ भी संबाद नहीं कर पाते तो यह बरबादी है थोड़ा औरलिजम के साथ सांके दिकभाषा ठीक है मैं इसकी पूरी तरह खिलाफ नहीं हूँ लेकिन डेफ के लिए सांके दिकभाषा बचपन से ही बहतर होती है अमेरिका में कही सुनने वाले माता-पिता भी बच्चों को सांके दिकभाषा सिखाते है क्योंकि यह संचार का सबसे अच्छा तरीका है जब बच्चे पैदा होते हैं तो वे बोल नहीं सकते है लेकिन वे साइन कर सकते हैं 5-6 महिने के बच्चे भी साइन कर सकते हैं, वे साइन करते हैं और दूद, सेप, आदी मांगते हैं, वेहत कहते हैं कि वे भूके हैं, तो वे संबद कर सकते हैं, 5-6 महिने के बच्चे एक या दो साल बात तक बोल नहीं पाते, लेकिन वे पहले साइन करते हैं, तो अगर सुनन करता हूँ बहुत जरूरी है अमेरिका और दुनिया भर में जहां लोग अपने जनम से ही सांकेदिक भाषा में संबाद करते हैं क्या वे जीवन में सफल रहे हैं क्या आप उन व्यक्तियों के नाम सूचिबन कर सकते हैं खेड मैंने हाल ही में मदन वर्षिश का उलेग किया था एक उत्कुरुष्ट शिक्षक है एक पीएजडी है और बेहत सफल है वे दो पुस्तकों के प्रसिद्ध लेखक है आलोक केजरिवाल एक भेहतरीन बिजनेसमेन है विवेक कोठारी और भारत में कई अन्या सफल डेफ व्यक्ति है जो स्वाभिवाविक रूप से साइन करते हैं अमेरिका में सूची में बहुत सारे डेफ डॉक्टर, मेरे जैसे डेफ शिक्षक जो साइन करते हैं वो है हमारे पास ऐसे कई व्यक्ति है लेकिन मैं उन सभी का नाम नहीं ले सकते भारत, अमेरिका और दुनिया भर में सफल डेफ लोग है जिन्होंने सांके दिख भाषा में संजार किया है इसका मतलब है कि सांके दिख भाषा महत्वपूर्ण है जब डेफ बस्चे साइन करते हैं तो उन्हें भाषा का ज्यान होता है और उन्हें बाहदूर और आत्मविश्वासी पज्ञे में मदद मिलती है फिर बविशों में चुनोदियों से अपना नास्ता निकाल सकते हैं और सफल हो सकते हैं यह सांके दिख भाषा सीखने के महत्वप को इंगित करता है और मुझे लगता है कि भारत में भी मैंने कई लोगों को दुकानों में बातचीत करते समय इशारों का उप्योग करते हुए देखा है यह सांके दिख भाषा है यह ऐसे ही होता है यह केवल डेफ के लिए नहीं सुनने वाले के लिए भी है दुकानदारों से बात करते समय लोग चीजों की कीमत जानने के लिए इशारे का प्रयोग करते हैं यह सांग के दिखभाशा है याद रखे क्योंकि सांग के दिखभाशा हर जगा है मैं सुनने वाले लोगों को इसे सीखने के लिए प्रोचाहित करना चाता हूँ और डेफ समुदाई के साथ हाथ मिलाने के लिए कहना चाता हूँ एक डेफ व्यक्ति होने के नाते मैंने पूरे योरोप की यात्रा की है मैंने हमेशा deaf यक्त्यों को साइन करते देखा और मैंने उनके साथ संबाद किया ढूसरी और बाशा अवरोध की कारण सुनने वाले लोगों को संबाद करने में कटिनाई होती है डेफ जो सांकेतिक भाषा जानते हैं एक दूसरे को कहीं भी पैचान सकते हैं और एक दूसरे से समबात कर सकते हैं ये कितना अच्छा है भारत में लगबग 600 डेफ स्कूल है लेकिन इन में से केवल 3-4 ही बाइलिंगुलिजम का समर्थन करते हैं जो सांकेतिक भाषा और रिखित अंग्रीजी के माध्यम से एक शिक्षा है 600 स्कूल में सिर्फ 3-4 बाइलिंग्वल स्कूल है इतनी कम संख्या आपके दुश्टी कौन से आप इस बारे में क्या मैसूस करते हैं और उसके लिए क्या कर सकते हैं मैं बहुत दुखी हूँ यह सुनकर बहुत दुख हुआ हार्ट ब्रेकिंग्ग औरलिजम से बच्चे कैसे सीखेंगे बोलते समय शिक्षक के मूग को घूर कर उन्हें एक भी शब समझ में नहीं आएगा वह कुछ नहीं समझेंगे जब शिक्षक इतियास पढ़ाते हैं और गांधी के बारे में बात करते हैं तो स्टूडेंस केवल उनके चेहरे पर नजर रखेंगे स्टूडेंस को कुछ भी पता नहीं चलेगा कि वह कौन है वे लिप रिटिंग करते रहेंगे उन्हें एक भी बात समझ में नहीं आएगी मैं हैरान हूँ कि भारत के सभी स्कूल ऐसा करते हैं इसका मतलब है कि डेफ बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं मिल पाती है अगर कुछ डेफ बच्चों में सुनने की कुछ शमता होती है तो कोई बात नहीं जो मेरी तरह नहीं सुन सकते वे बस लाचार है वे नहीं समझ सकते है शिक्षकों को सांकित एक भाशा में समझाने की ज़रूत है सांकित के साथ थोड़ा बोलना भी ठीक है जब शिक्षक केवल oralism का उप्योग करते हैं तो students केवल उनके चेहरे को घूरते रहेंगे और कुछ भी नहीं समझेंगे, मैं इससे सहमत नहीं हूँ मुझे लगता है कि यह दूसरी तरफ होना चाहिए, sign पर अधिक जोर और oralism पर कम ऐसे ही करना चाहिए जब ग्यालेड विश्वविद्याले की स्थापना बहुत साल पहले 1864 में हुई थी 158 साल पहले इसकी शुरुवात sign language से हुई थी यह तब से चला आ रहा है, तब से 158 साल बाद हम अभी भी सांकेतिक भाषा का उप्योग कर रहे हैं जो एक मजबूत नीव है वे जानते हैं कि सफल डेफ शिक्षा के लिए सांकेतिक भाषा का होना अवश्यक है अब किसी व्यक्ति को लिप रीडिंग के लिए कूरते नहीं रह सकते और अनुमार नहीं लगा सकते कि वो क्या कह रहा है, सांकेतिक भाषा जरूरी है मैं चाहता हूँ कि भारत के सभी डेफ स्कूल सांकेदिक भाषा के माध्यम से शिक्षा को समर्थन और बढ़ावा देने के गालडेट की आदर्श पद्धति का पालन करे मैं चाहता हूँ कि भारतिय डेफ स्कूल इससे प्रेरित हो और ववस्ता को बदले यह बेतर डेफ शिक्षा के लिए है आपने अमेरिका के गालडेट में पढ़ाई की और ग्राजुएशन किया आपने देखा कि सांकेदिक भाषा में समबाद करना कैसा होता है है ना आप इसे बेतर जानते होंगे सच मुझ वह इतना बड़ा प्रभाव था मैंने देखा कि मैं स्वतंत्र रूप से समबाद कर सकता हूँ भारतिय सुनने वाले स्कूलों में मुझे लिख कर समबाद करना पड़ता था या मुझे अपने दोस्तों से पूछना पड़ता था या मुझे हमेशा किसी पर निलभर रहना पड़ता था गैलोडेट में मैं सतंत था मुझे समबाद करने के लिए कभी लिखना नहीं पड़ा मैं सिफ साइन कर देता था मैं सीधे शिक्षकों से अपने प्रशन पूछता था और उत्तर मिल जाते थे यह एक बड़ा अंतर था साथ ही मैंने सीखा और बहुत तेजी से आगे बढ़ा तो सांकेत इक भाषा के माध्यम से शिक्षा ने मेरी बहुत मदद की बिल्कुल इससे आपका आत्मविश्वास बड़ा साइन करते हुए आप सब कुछ समझ गए ग्राजुएशन के बाद जब आप दुनिया में कदम रखते हैं तो आपको पता होता है कि क्या करना और आत्मविश्वास से करते हैं बस यही तो है